कक्षा तिसरी, विषय हिंदी। पाठ क्रमांक छः, बाजार। बच्चों, आप कभी बाजार गए हैं? हाँ, जरूर गए होंगे, अपने माँ बाप के साथ, दोस्तों के साथ या किसी और के साथ। तो आज हम बाजार इस पाठ में से चित्र वाचन करेंगे। बाजार यानी मार्केट। ये बाजार कहाँ पे भरा हुआ है? गांव के अंदर, जहाँ पे खुला मैदान है और बाजू में पेड़ है। इस बाजार में लोगों की बहुत भीड़ है। बाजार में हमें क्या दिखाई देता है? फल वाला, पोशाक की दुकान, पुस्तक भंडार, आइसक्रीम वाला और खिलौने की दुकान। फल वाले के पास अलग अलग प्रकार के फल है। कुछ लोग फल खरीद रहे हैं। पोशाक की दुकान यानी कपड़ों की दुकान। इस दुकान में रंग बिरंगे कपड़े लटके हुए हैं। छोटे बच्चे माँ के साथ कपड़े खरीद रहे हैं। पुस्तक भंडार यानी किताबों की दुकान। छोटा लड़का अपने माँ बाप के साथ पुस्तक खरीद रहा है। खिलौनों की दुकान। छोटे लड़के के हाथ में खिलौना है, यानी वो खिलौना खरीद रहा है। बाजार में गुब्बारे वाला भी है। गुब्बारे वाले के पास अलग अलग रंगों की गुब्बारे हैं। छोटे बच्चे गुब्बारे खरीद रहे हैं। एक लड़का आइसक्रीम वाले के पास जाकर आइसक्रीम खरीद रहा है। तो बच्चों, हम भी जब किसी के साथ बाजार जाते हैं तो कुछ न कुछ खरीदते हैं। संवाद सुनो और दोहराओ। रमा, साहिल कल कहाँ गए थे? साहिल, मैं ताऊजी ताईजी के साथ बाजार गया था। रमा, बाजार से क्या लाए? साहिल, तुम्हारे लिए चित्रकथा की पुस्तक। रमा, धन्यवाद, पर मुझे क्यों नहीं ले गए? साहिल, माफ करना भूल गया। रमा, फिर कब जाओगे? साहिल, अब कल जाऊंगा। रमा, तो मैं भी साथ चलूँगी। साहिल, ठीक है, परसों डॉली और आर्यन खेलने के लिए आने वाले हैं। रमा, अरे वाह, और कौन कौन आएंगे? साहिल, आनंद और खुशी भी आएंगे। रमा, तू कितने प्रश्न पूछती हो? बच्चों, संवाद यानी बातचीत। ये संवाद रमा और साहिल के बीच में हुआ है। रमा साहिल से पूछ रही है कि कल तुम कहाँ गए थे? तो साहिल ने कहा, मैं अपने ताऊजी ताईजी के साथ बाजार गया था। ताऊजी यानी पापा के बड़े भाई और ताईजी यानी उनकी पत्नी।
तो रमा ने साहिल से कहा, बाजार से क्या लाया मेरे लिए? तो साहिल ने रमा से क्या कहा, तुम्हारे लिए चित्रकथा की पुस्तक लाया हूँ। चित्रकथा की पुस्तक मतलब स्टोरी बुक। रमा ने साहिल को धन्यवाद कहा। धन्यवाद यानी थैंक यू. लेकिन रमा ने पूछा, मुझे क्यों नहीं ले गए? साहिल ने रमा से माफ़ी मांगी और कहा, मैं भूल गया। रमा ने कहा साहिल से, ठीक है, फिर कब जाओगे? फिर साहिल ने कहा, अब मैं कल जाऊंगा। तो रमा ने साहिल से कहा, मैं भी तेरे साथ चलूँगी। साहिल ने कहा, ठीक है, और कहा, परसों डॉली और आर्यन हमारे साथ खेलने के लिए आने वाले हैं। रमा ने कहा, अरे वाह, मतलब अच्छा हुआ, और कौन कौन आएंगे? तो साहिल ने कहा, आनंद और खुशी भी आएंगे। साहिल ने रमा से कहा, तुम कितने प्रश्न पूछती हो मुझसे। धन्यवाद।